स्वागत है दोस्तों बजट के इस सत्र में। आप लोगों ने अभी तक बजट का एनालिसिस देखा होगा अलग अलग तरीके से, न्यूज़ के तरीके से या विभिन्न चैनलों के माध्यम से फैक्चुअल। यहाँ पर मैं आपको बजट का ओरिजिनल प्रपत्र लेकर के जो निर्मला सीतारमण ने प्रस्तुत किया है उसको जनरली विद्यार्थियों को पढ़ना थोड़ा सा दुष्कर कार्य होता है और उसको पढ़ते नहीं हैं। तो मैंने सबसे पहले इसको पढ़ा है, इंपॉर्टेंट लाइन जहाँ है, इंपॉर्टेंट कॉलम जहाँ पे है, जो पैराग्राफ आपकी परीक्षा के दृष्टिकोण से, चाहे वो UPSC हो, MPPSC या विभिन्न प्रकार की राज्य सेवाएं हों या अन्य कोई सर्विसेज हो, अन्य कोई बोर्ड का एग्जाम हो, उन सबके लिए जो महत्वपूर्ण पॉइंट है उसको हमने यहाँ पर रेखांकित किया है। इसलिए सबसे पहले तो आप ये देखिए कि इस बजट का जो आ, मूल प्रति है उस प्रति से जो प्रश्न निकलते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और कई बार वह न्यूज़ एंकर या विभिन्न प्रकार के जो सोशल मीडिया के द्वारा जहां से आपको जानकारी मिल पाती है बजट के बारे में, वो उतना पर्याप्त नहीं होता है। तो यहाँ पर हम लोग मूल बजट की प्रति देखेंगे और उससे जो अपने काम की चीज़ें अर्थात जो परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है उसे बाहर निकालेंगे और उनको कंठस्थ करेंगे। तो आइए देखते हैं। तो इसमें जो सबसे पहला आ, लिखा हुआ है, जो सबसे पहले इसकी हेडिंग दी हुई है, वो है बजट दो हज़ार तेईस चौबीस। कई बार ये बहुत सरल प्रश्न पूछ ले जाते हैं कि इस बार जो बजट प्रस्तुत किया गया वो कौन से वित्त वर्ष के लिए था। तो यह किस वित्त वर्ष के लिए है? ये वित्त वर्ष दो हज़ार तेईस दो हज़ार चौबीस के लिए बजट है, ठीक है ना। इसको आपको ध्यान में रखना है। एक फरवरी एक फरवरी से हमारा वित्त वर्ष, नया वित्त वर्ष शुरू होता है जो इकतीस जनवरी तक चलता है, ठीक है। इसके पहले यह व्यवस्था नहीं थी। पहले हमारा जो वित्त वर्ष चलता था वो एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक चलता था, लेकिन अब इसको बदल दिया गया है। अब ये एक फरवरी इकतीस एक फरवरी से इकतीस जनवरी तक रहता है। तो उस सेशन के लिए ये बजट है, ठीक है। इसको प्रस्तुत किया है इसको प्रस्तुत किया है निर्मला सीतारमण वित्त मंत्री ताई जी ने, ठीक है ना। तो ताई जी का ये बजट है, उन्हीं के भाषण को इस प्रकार से लिखा गया है जो कि एक फरवरी दो हज़ार तेईस को माननीय अध्यक्ष महोदय, कौन से अध्यक्ष महोदय? लोकसभा के, संसद के लोकसभा में प्रस्तुत किया गया। तो लोकसभा के अध्यक्ष महोदय को संबोधित करते हुए यह बजट प्रस्तुत किया गया, ठीक है। तो आइए इसको हम लोग वाँचते हैं, इसको हम लोग पढ़ते हैं और इससे जो अपने सारभूत तत्व हैं परीक्षा के दृष्टिकोण से उनको बाहर निकालते हैं। देखिए, उन्होंने कहा कि यह बजट अमृत काल का पहला बजट है। मतलब अमृत काल दो हज़ार बाईस के बाद जो लॉन्च किया गया, मार्च दो हज़ार बाईस में जो हम आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाएंगे, दो हज़ार सैंतालीस तक के जो काल है, जब तक हमारा सौ साल पूरा होगा, उसमें से ये पहला पहला बजट है ये अमृतकाल का। अमृतकाल का मतलब हमारे आज़ादी के सौ साल होने के उपलक्ष्य में या सौ साल पचहत्तर साल जो पूरे हुए उसके उपलक्ष्य में जब हम जो हम लोग अमृत महोत्सव मना रहे हैं वो है, ठीक है। इस बजट में पिछली बजट में रखी गई नींव पर सतत निर्माण करते हुए Bharat at the rate hundred के लिए खींची गई रूपरेखा है। तो जब हमारा देश हमारा देश आज़ादी का सौवां वर्ष मना रहा होगा तब के लिए इसमें रूपरेखा खींचते हुए बजट प्रस्तुत किया गया है। ये पहली लाइन है जिसमें यहाँ पे बताया गया है कि विभिन्न वर्गों को, विभिन्न क्षेत्रों को ध्यान ध्यान दिया गया है। दूसरे यहाँ पे महत्वपूर्ण जो दूसरा पॉइंट है इस बजट के पत्र का, इस बजट के विधेयक पत्र का, भाषण पत्र का, तो इसमें ये लिखा है कि हमारी आज़ादी के पचहत्तरवें साल में दुनिया ने भारतीय अर्थव्यवस्था का एक चम, चमकता सितारा माना है। मतलब हमको एक चमकता सितारा माना है दुनिया ने हमारी अर्थव्यवस्था को, ये ध्यान रखना है, बजट में लिखा हुआ है। चालू वर्ष का हमारा आर्थिक विकास दर सात प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया गया है। तो बजट में प्रश्न ऐसे बनते हैं कि बजट में चालू वित्त वर्ष का आर्थिक विकास दर कितना अनुमान लगाया गया है, तो यहाँ से आपको निकल कर आता है कितना, सात प्रतिशत, ठीक है। यह कोविड नाइन्टीन और एक युद्ध के कारण, वो युद्ध था आपका यूक्रेन का युद्ध, इसमें चर्चा नहीं लिखा है, सीधे सीधे किसी राष्ट्र का नाम नहीं लिखा गया है, ठीक है ना। यह कोविड नाइन्टीन और एक युद्ध के कारण विश्व स्तर पर अर्थव्यवस्था के बड़े पैमाने पर सुस्त पड़ने के बावजूद संभव हुआ है, सात प्रतिशत का विकास दर, ठीक है। यहाँ से ये आपको निकाल लेना है। चलते आगे बढ़ते हैं। अनेक संकटों के बीच समुत्थान, ये हेडिंग का नाम है। मतलब दुनिया में बहुत सारे संकट रहे हैं, उसके बीच भी बीच हमारी अर्थव्यवस्था टिकी रही। उसमें से कुछ चीज़ें हैं जिस पे महत्वपूर्ण हमारी उपलब्धियां रही हैं, जैसे कि अद्वितीय अद्वितीय विश्व स्तरीय डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमने बढ़िया काम किया है, ठीक है। सॉरी, यहाँ पे ये बढ़िया काम किया है किस पर हमने अद्वितीय विश्व स्तरीय डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर यानी आधार, कोविन, यू पी आई, अभूतपूर्व पैमाने पर रफ्तार से कोविड टीकाकरण अभियान, अग्रिम मोर्चों जैसे कि जलवायु संबंधी लक्ष्यों को हासिल करना, मिशन लाइफ और राष्ट्रीय हाइड्रोजन मिशन में अत्यधिक सक्रिय भूमिका इनके उदाहरण हैं। इनमें एक बहुत महत्वपूर्ण और योजना का जिक्र किया गया है जिसमें पी एम गरीब कल्याण अन्य अन्न योजना अर्थात P M G K G K A Y के अंतर्गत जो एक वर्ष में उपलब्धि हासिल की गई है पिछले साल कोविड के दौरान, उसका इसमें उल्लेख किया गया है, ठीक है। हाँ, यहाँ पे इस प्रकार देखा जाए तो ये महत्वपूर्ण पॉइंट यहाँ पे है, इसको आपको ध्यान में रखना है।
क्या इन्होंने लिखा कि कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान हमने अस्सी करोड़ से अधिक लोगों के लिए अट्ठाईस महीने के लिए मुफ्त राशन खाद्यान्न की आपूर्ति करने की योजना के साथ सुनिश्चित किया गया कि किया गया कि कोई भूखा न सोए। खाद्य एवं पोषणगत सुरक्षा सुनिश्चित करने के प्रति अपनी प्रतिबद्धता को जारी करते हुए पी एम गरीब कल्याण अन्न योजना P M G K A Y के अंतर्गत अगले एक वर्ष के लिए सभी अंत्योदय और प्राथमिकता प्राप्त परिवारों को मुफ्त खाद्यान्न की आपूर्ति करने की योजना एक जनवरी दो हज़ार तेईस से लागू कर रहे हैं, जो लगभग दो लाख करोड़ से अधिक का है। तो यहाँ पर P M G K A Y योजना जो कि एक जनवरी दो हज़ार तेईस से फिर से लागू होगी, इसमें दो लाख करोड़ रुपए का बजट का प्रावधान किया गया है। यहाँ पे अगली ही लाइन में भारत के जी ट्वेंटी की जो अध्यक्षता कर रहा है भारत, उसका उल्लेख भी किया गया है, ये भी देख लें। और उन्होंने कहा है निर्मला सीतारमण जी ने कि वैश्विक चुनौतियों के इस दौर में जी ट्वेंटी अध्यक्षता हमें विश्व आर्थिक व्यवस्था में भारत की भूमिका को सशक्त करने का एक अद्वितीय अवसर देती है। तो वसुधैव कुटुंबकम की थीम पर, वसुधैव कुटुंबकम की थीम के साथ हम इस वैश्विक चुनौती का निराकरण करने के लिए टिकाऊ आर्थिक विकास संभव करने के एक महत्वाकांक्षी लोक केंद्रित एजेंडा पर चल रहे हैं। तो ये अभी उसकी प्रस्तावना चल रही है निबंध की, सॉरी इस विधेयक की, तो प्रस्तावना में जी ट्वेंटी की चर्चा उन्होंने की है। अगला महत्वपूर्ण यहाँ पे देखना है, वर्ष दो हज़ार चौदह से उपलब्धियां इन्होंने गिनाई है इस बजट में, उसमें से जो हमारे काम की है, अर्थात जो परीक्षार्थियों के काम की है, विद्यार्थियों के काम की चीज़ है, उसको यहाँ पे हम लोग निकालने की कोशिश करेंगे। इन्होंने कहा कि वर्ष दो हज़ार चौदह से सरकार के प्रयासों ने सभी नागरिकों के लिए बेहतर क्वालिटी की ज़िंदगी और इज्जत की ज़िंदगी सुनिश्चित की है। प्रति व्यक्ति आय दुगुनी से हो दुगुनी से होकर दुगुनी से भी अधिक होकर एक पॉइंट नौ सात लाख, तो बजट के अनुसार अभी हमारी जो प्रति व्यक्ति आय है वो यहाँ पे ये इन्होंने बताया है कि एक दशमलव नौ सात लाख रुपए वार्षिक हो गई है। ठीक है, तो ये पी सी आई है, इसको यहाँ पे ध्यान रखना है, परीक्षा में ये प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आगे इन्होंने लिखा, इन नौ वर्षों में भारतीय अर्थव्यवस्था का आकार भी बढ़ा है और यह दुनिया की दसवीं से पांचवीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गई है। तो अब हमारी अर्थव्यवस्था दसवीं से पांचवीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गई है इस वित्त वर्ष में, इस बजट के माध्यम से यह बताने का प्रयास किया गया है। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। ठीक है, आगे यदि हम लोग देखें, महत्वपूर्ण नौवां पॉइंट है परीक्षा के दृष्टिकोण से, अर्थव्यवस्था और अधिक औपचारिक हो गई है। जैसा कि वर्ष दो हज़ार बाईस में ई पी एफ ओ सदस्यता के दुगने से अधिक सत्ताईस करोड़ होने और यू पी आई के माध्यम से एक सौ छब्बीस लाख करोड़ के चौहत्तर सौ करोड़ डिजिटल भुगतान से प्रतिबंधित हो प्रतिबिंबित होता है। तो इन्होंने कहा कि हमारी अर्थव्यवस्था थोड़ा सा डिजिटल हो रही है और ज़्यादा डिजिटल हो रही है, इस पर इन्होंने फोकस दिलवाया है। लक्षित लाभों को सबके लिए सुलभ करने के साथ अनेक योजनाओं के कुशल कार्यान्वयन के परिणाम स्वरूप समावेशी विकास संभव हो पाया है। कुछ योजनाओं की चर्चा इन्होंने की है जिन योजनाओं के कारण समावेशी विकास को बढ़ावा मिला है। ठीक है, तो भारत सरकार की वो योजनाएं जो आ, जिनके कार्यान्वयन के परिणाम स्वरूप समावेशी विकास संभव हुआ है, उन योजनाओं की चर्चा की जा रही है, जो कि परी, मेंस परीक्षाओं के लिए यह पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। इनको देख लेते हैं। पहला इन जिस योजना की चर्चा इन्होंने की है वो है स्वच्छ भारत मिशन के अंतर्गत एक सॉरी स्वच्छ भारत मिशन के अंतर्गत ग्यारह दशमलव सात करोड़ परिवारों से अधिक परिवारों में शौचालय की व्यवस्था की गई, जो कि बहुत महत्वपूर्ण है। ग्यारह दशमलव सात करोड़ परिवारों को शौचालय मुहैया कराया गया। उज्ज्वला योजना के अंतर्गत नौ दशमलव छः करोड़ L G L P G connection दिए गए। एक सौ दो करोड़ लोगों को दो सौ दो दो सौ बीस करोड़ कोविड का टीकाकरण हुआ। सैंतालीस दशमलव आठ करोड़ पी एम जनधन बैंक खाते खोले गए, है ना। पी एम सुरक्षा और पी एम जीवन ज्योति योजना के तहत चौवालीस दशमलव छः करोड़ व्यक्तियों के लिए बीमा कवर हुआ। पी एम किसान निधि पी एम किसान निधि के अंतर्गत ग्यारह दशमलव चार करोड़ से अधिक किसानों को दो दशमलव दो लाख करोड़ का नकद अंतरण मिला। ये जो यहाँ पे लिखा है ये ऐसी योजनाएं हैं जो इंक्लूसिव डेवलपमेंट को बढ़ाती हैं, समावेशी विकास को बढ़ाने वाली योजनाएं हैं और उस पर क्या क्या हुआ है ये बताने का प्रयास यहाँ पे किया गया है इस बजट के माध्यम से। आगे इन्होंने लिखा है अमृतकाल के लिए संकल्पना सशक्त और समावेशी अर्थव्यवस्था की कल्पना की गई है, जिसमें प्रौद्योगिकी चलित और ज्ञान आधारित अर्थव्यवस्था शामिल होगी। तो ये यहाँ पे मुख्य रूप से बात ये है कि प्रौद्योगिकी चालित और ज्ञान आधारित अर्थव्यवस्था शामिल करने की बात की गई है। ठीक है, इस विजन को हासिल करने के लिए आर्थिक एजेंडा में तीन चीज़ों पर ध्यान केंद्रित किया गया है। आर्थिक एजेंडा में जो तीन चीज़ें महत्वपूर्ण होने वाली हैं इस बजट के माध्यम से ध्यान रखना है। बजट भले ही मैं ये परीक्षार्थियों के लिए प्रस्तुत कर रहा हूं, लेकिन सभी आम नागरिकों, बिजनेसमैन, अर्थव्यवस्था में रुचि रखने वाले, शेयर मार्केट में रुचि रखने वाले या विभिन्न प्रकार के जो उद्यमशीलता को रखने वाले युवा हैं, उन सबको ये बजट पढ़ना चाहिए। बजट से विजन निकल कर आता है कि आगे चार पाँच साल या कम से कम आगे एक साल तक क्या करना है, ये हमें अच्छे से इससे क्लियर हो पाता है। ठीक है, तो आइए यहाँ पे देखते हैं इस बजट के आर्थिक एजेंडा में तीन चीज़ों पर ध्यान केंद्रित किया, किया गया है। पहला है, यहाँ से देखना है, पहला है नागरिकों विशेषकर युवा वर्ग को अपनी आकांक्षाओं की पूर्ति करने के लिए पर्याप्त अवसर उपलब्ध कराना। दूसरा, विकास और रोजगार सृजन पर विशेष ध्यान करना। तीसरा, बृहद आर्थिक सुस्थिरता को सुदृढ़ करना। मतलब युवाओं को उनकी आकांक्षाओं की पूर्ति कराने के लिए पर्याप्त अवसर उपलब्ध कराएंगे, विकास और रोजगार सृजन पर विशेष ध्यान दिया जाएगा और बृहद आर्थिक सुस्थिरता को सुदृढ़ किया जाएगा, ठीक है, इसके माध्यम से। तो ये ध्यान दे सकते हैं, बजट का ये बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है। इसको आगे इसमें हम लोग को देखना है कि पीएम विश्वकर्मा कौशल सम्मान निधि, यह बहुत महत्वपूर्ण ही, ये प्रधानमंत्री ने आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साहब ने भी अपने भाषण में भी उद्घोष उद्घोषणा में भी ये बात की है कि जो हमारे हस्तशिल्प के शिल्पकार हैं, जिन्होंने मतलब जो कारीगर हैं, कारीगर और शिल्पकार हैं शिल्पकार हैं ने भारत का नाम रोशन किया है, उनको विश्वकर्मा से संबोधित किया जाएगा। तो कभी आपसे परीक्षा में यदि पूछ ले कि विश्वकर्मा बजट के अनुसार या प्रधानमंत्री के अनुसार किसे कहा गया है, तो जो हस्तशिल्पकार हैं, जो कारीगर हैं, उनके लिए शब्द उल्लेखित किया गया है और उनके लिए पीएम विकास योजना की बात की गई है इस बजट में, जो कि बजट की एक बहुत ही अच्छी बात है। पीएम पीएम प्रधानमंत्री विश्वकर्मा कौशल सम्मान निधि हस्तशिल्प और कारीगरों के लिए ये योजना लाई गई है, ठीक है। उसमें उनको बहुत सारा प्रॉफिट दिलाने की बात की गई है। मुख्य रूप से उनको बहुत सारे आर्थिक बजट दिया जाएगा, उनको एम एस एम ई के अंतर्गत वैल्यू चैन स्थापित करने के लिए आ, सक्षम बनाया जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पे उनको डिजिटल भुगतान से जोड़ा जाएगा, डिजिटल तकनीकी से जोड़ा जाएगा, हरित प्रौद्योगिकियों ब्रांड प्रमोशन, उनके ब्रांड का प्रमोशन किया जाएगा, स्थानीय और वैश्विक बाज़ारों के साथ उनको जोड़ा जाएगा, डिजिटल भुगतान उनको सिखाया जाएगा, सोशल सिक्योरिटी होगी। तो ये इसमें इंक्लूशन भी शामिल कर लिया गया है। S C, S T, O B C, महिला और कमज़ोर वर्ग जो हैं उनको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है इसी स्कीम से। कौन सी स्कीम से? इस स्कीम का नाम आपको याद रखना है पीएम विकास, पीएम विश्वकर्मा कौशल सम्मान या पीएम विकास योजना, ठीक है। ये एक बहुत ही अच्छी पहल होगी, इसको देखना है। अगला, पर्यटन पर इन्होंने कहा कि हम पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए पर्यटन विशेषकर युवा इस पर नौकरी करें, युवाओं का उद्यमशीलता पर्यटन पे बढ़े, इसके लिए हम पब्लिक प्राइवेट भागीदारी के साथ मिशन मोड पर कार्य किया जाएगा पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए। ये इतना यहाँ से इम्पोर्टेंट है, ठीक है। आगे यदि हम लोग देखें, हरित विकास पर जोर दिया गया, ग्रीन एनर्जी पर जोर दिया गया। हरित विकास, हरित विकास बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। पर्यावरण के दृष्टिकोण से देखा जाए तो यह बहुत ही इम्पोर्टेंट सेक्शन है। इस पर बजट पे जोर दिया गया है। मतलब हरित ईंधन, हरित ऊर्जा, हरित खेती, हरित मोबिलिटी, हरित भवन और हरित उपस्कर। मतलब इस समय आप इंग्लिश से समझना चाहते हो तो ग्रीन लगा दीजिए। Green fuel, green energy, green agriculture, green mobility, green building और ग्रीन टैक्स के लिए, है ना। इस प्रकार से इसमें पूरा का पूरा एक प्रावधान किया गया है। इसको आपको ध्यान देना है, जो कि कार्बन उत्सर्जन को कम करने, कार्बन सघनता को कम करने की दिशा में एक बहुत महत्वपूर्ण कदम होगा। इसके बाद हम लोग देखें इस बजट की कुछ प्राथमिकताएं गिनाई गई हैं और उन प्राथमिकताओं को सात खंडों में बांटित बांटा गया है, जिनको सप्तऋषि के नाम से जाना गया है। तो यह बहुत महत्वपूर्ण एक टर्म लाया गया है। तो अमृत काल के बजट में सप्तऋषि, सप्तऋषि मतलब बजट की सात प्रायोरिटीज़, सात प्राथमिकताएं जो हैं, उन प्राथमिकताओं को आपको ध्यान रखना पड़ेगा। और परीक्षा के दृष्टिकोण से भी और आपकी जागरूकता के दृष्टिकोण से भी सप्तऋषि का जो ये नया संदर्भ प्रस्तुत किया गया है, है ना, इसको हमें ध्यान रखना है। मतलब सात ऋषि की संकल्पना की गई है जो कि इस बजट की प्राथमिकता को तय करने में, है ना, सहायता कर रही हैं या मार्गदर्शन दे रही हैं, इनको हमें ध्यान रखना है। तो आइए देखते हैं इनके सात ऋषि कौन कौन से। समावेशी विकास बजट की प्राथमिकता में है, इंक्लूसिव डेवलपमेंट, अंतिम व्यक्ति तक पहुंचना, अवसंरचना एवं निवेश, इंफ्रास्ट्रक्चर एंड इन्वेस्टमेंट, सक्षमता को सामने लाना, हरित विकास, युवा शक्ति और वित्तीय क्षेत्र। ये सप्तऋषि का कॉन्सेप्ट है। अर्थात इनको आप सात भागों में सात भागों में बांटिए और ये बजट के सात आदर्श होंगे, ये सात लक्ष्य होंगे। इनमें से एक है समावेशी विकास, दूसरा है अंतिम व्यक्ति तक पहुंचना। मतलब इसमें अंतिम व्यक्ति वो व्यक्ति होते हैं जो अभी विकास की मुख्य धारा में शामिल नहीं हुए हैं, जैसे दूर सुदूर जनजातीय क्षेत्रों में स्थित जनजातीय आदिवासी लोग, उन तक पहुंचने की कोशिश की जाएगी। अवसंरचना पर निवेश किया जाएगा, सक्षमता को सामने लाया जाएगा, मतलब जो जिसकी सक्षमता है, जो जिसका कौशल है उसको सामने लाया जाएगा। ग्रीन एनर्जी पे काम किया जाएगा, युवा यूथ पावर पे काम किया जाएगा और वित्तीय फाइनेंशियल क्षेत्र पर काम किया जाएगा। इन सप्तऋषियों को ध्यान रखना है। आपसे परीक्षा में प्रश्न पूछा जा सकता है कि बजट में संकल्पित सप्तऋषि का संकल्पना क्या है, या आपसे परीक्षा में पूछा जा सकता है कि सप्तऋषि में क्या क्या शामिल है। तो एक बार फिर से देख लेते हैं। समावेशी विकास, अंतिम व्यक्ति तक पहुंचना, अवसंरचना एवं निवेश, सक्षमता को सामने लाना, हरित विकास, युवा शक्ति और वित्तीय क्षेत्र, ये चीज़ें हैं। ठीक है, आगे प्राथमिक थोड़ा सा इनका डिटेल देखते हैं। समावेशी विकास के अंतर्गत जो चीज़ें होती है उसमें सबको शामिल करने की बात होती है। सबको में एक तो क्षेत्र के आधार पर, दूसरा समुदाय के आधार पर। तो इसमें इन्होंने कहा कि S C, S T, O B C, युवा, महिला, किसान, सबको इसमें शामिल, दिव्यांगजन, जनजाति, सबको कवर किया जाएगा। ये तो समुदाय की बात हो गई। दूसरा क्षेत्र को इन्होंने कहा कि पूर्वोत्तर और जम्मू कश्मीर अक्सर पिछड़े होते हैं, अक्सर उनको शामिल नहीं किया जाता। तो इसमें हम समावेशी विकास में कश्मीर, लद्दाख और पूर्वोत्तर पर निरंतर विकास, उनके विकास का निरंतर ध्यान रखेंगे और उनके प्रयासों को आगे बढ़ाने की बात करेंगे। तो यहाँ पे ये बात शामिल की गई है। ठीक है, इसके आगे हम लोग देखें कृषि एवं सहकारिता पर क्या बात की गई है। किसानों के लिए, सहकारी उद्यमों के लिए, कृषि के लिए डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर, बड़ी बात है ये। कृषि के लिए डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करने की बात की जाएगी, इस पे प्रयास किया जाएगा। इसके अंतर्गत क्या क्या होगा? मार्केट इंटेलिजेंस, एग्रीटेक मतलब एग्रीकल्चर में टेक्नोलॉजी इंडस्ट्री को बढ़ावा, स्टार्टअप्स और आ, क्या नाम है, स्वास्थ्य, फसल नियोजन, उनकी सूचनाओं सेवाओं को फार्म के साथ इनपुट करने, फसल बीमा आदि बहुत तरीके की बात इसके अंतर्गत की जाएगी। कृषि वर्धक निधि, एग्रीकल्चर एक्सीलरेटर फंड, ये नए फंड की व्यवस्था की गई है। इस फंड को थोड़ा सा हमें समझना है, जिसको कहा गया है कृषि वर्धक निधि, एग्रीकल्चर एक्सीलरेटर फंड, ठीक है। इसको आप संक्षिप्त में कह सकते हैं ए ए एफ, ठीक है। युवा उद्यमी ग्रामीण क्षेत्रों में एग्री स्टार्टअप खोलें, इसके लिए उन्हें प्रोत्साहित करने के लिए कृषि वर्धक निधि स्थापित की जाएगी। मतलब एग्रीकल्चर के क्षेत्र में स्टार्टअप्स को बढ़ावा दिया जाएगा, ये यहाँ पे आपको ध्यान में रखना है। इसके बाद हम लोग फटाफट आगे बढ़ें तो कपास फसल की उत्पादकता बढ़ाना इस बजट में लक्ष्य रखा गया है। कपास की फसल को कपास की फसल की उत्पादकता को आगे बढ़ाना, ठीक है। ये पी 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 मॉडल के आधार पर इसको आगे बढ़ाया जाएगा, ये ध्यान रखना है। बागवानी में पहल जो की गई है वो है आत्मनिर्भर बागवानी स्वच्छ पौध कार्यक्रम। आत्मनिर्भर बागवानी स्वच्छ पौध कार्यक्रम को इस योजना में लाया गया है या इस बजट में लाया गया है, जिसमें लगभग बाईस सौ करोड़ रुपए का परिव्यय किया जा रहा है, जिसमें आत्मनिर्भर स्वच्छ पौध कार्यक्रम शुरू किया जाएगा। इनको ध्यान में रखना चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। ये यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है, परीक्षा के दृष्टिकोण से तो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इसको ध्यान में रखना है। मिलेट के लिए वैश्विक केंद्र अन्न श्री श्री अन्न श्री अन्न की संकल्पना की गई है। मतलब श्री अन्न नाम की योजना आएगी, चलाई जाएगी। उसमें प्रधानमंत्री ने अपने भाषण में भी कहा है, भारत मिलेट को लोकप्रिय बनाने के कार्य में सबसे आगे है, जिसकी खपत में पोषण, खाद्य सुरक्षा और किसानों के कल्याण को बढ़ावा मिलता है। यहाँ पे एक मिलेट शब्द आया तो मिलेट का मतलब होता है मोटे अनाज। मोटे अनाज में क्या क्या आता है उसको हमने यहाँ पे अलग से भी लिखा है, बजट में भी लिख दिया गया है। परीक्षा के दृष्टिकोण से चूंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है इसलिए हमने इसको आगे से भी लिख दिया है। आपसे पूछ लेता है कि मिलेट के अंतर्गत या मोटे अनाज के अंतर्गत क्या क्या आते हैं और उसके लिए जो योजना चलाई जा रही है वो योजना का नाम होगा श्री अन्न योजना। श्री अन्न योजना मोटे अनाज के लिए याद रखना है, हमेशा के लिए याद रखिए, ठीक है। तो इसमें जो चीज़ें हैं वो है क्या क्या है ये देख लीजिए। एक तो आपका ज्वार, बाजरा, रागी, रागी को कई जगह मडुआ बोलते हैं, मक्का, जौ, कोदो, सामा, बाजरा, सावा, लघु धान या कुटकी, कांगनी, चीना, ये सारे अनाज ये सारे अनाज मोटे अनाज होते हैं। इन्हीं को मिलेट नाम से जाना जाता है। इसमें आगे लिखा भी है, देखते हैं। हम दुनिया में श्री अन्न के सबसे बड़े उत्पादक हैं और दूसरे सबसे बड़े निर्यातक भी हैं। मतलब मोटे अनाज का प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा हमारे भारत में होता है, ठीक है। ये यहाँ से आपको ध्यान रखना है। मोटे अनाज का सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन जो होता है वो हमारे भारत में होता है और इसका एक्सपोर्ट, निर्यात करने में हम दूसरे नंबर पर हैं। हम कई प्रकार के श्री अन्न उगाते हैं, इनको श्री अन्न कहा गया, ध्यान रखना है। ये हमारे बहुत प्राचीन अन्न हैं, मतलब हमारे जो पूर्वज हैं इनका बहुत ज़्यादा सेवन करते थे, तब यही होता था, इसलिए इनको श्री अन्न नाम दिया गया है, जो कि बहुत ही अच्छा उद्बोधन है। इनमें रामदाना, कंगनी, कुटकी, कोदो, चीना और सामा, ज्वार, रागी, बाजरा, ये कुट्टू है ना, इनके ढेरों स्वास्थ्य फायदे हैं और ये सदियों से हमारे भोजन का मुख्य अंग रहे हैं। इन्हें प्रधानमंत्री जी कह रहे हैं कि श्री अन्न के नाम से जाना जाएगा और इसके विकास के लिए जो किसान होंगे उनको सेवाएं उपलब्ध कराई जाएंगी, इनको याद रखना है। अब भारत को श्री अन्न के लिए वैश्विक केंद्र बनाया जाएगा। तो अन्नों पर जो शोध किया गया वो श्री अन्न को वैश्विक श्री अन्न का वैश्विक केंद्र बनाया जाएगा। यहाँ पर एक बहुत ही महत्वपूर्ण फैक्ट है परीक्षा के लिए। वैश्विक केंद्र बनाने के लिए भारतीय बाजरा अनुसंधान संस्थान हैदराबाद, ये परीक्षा में पूछ लिया जाता है आपसे कि भारतीय बाजरा अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है, तो हैदराबाद में स्थित है, ठीक है। को उत्कृष्टता केंद्र के रूप में बनाया जाएगा श्री अन्न के उत्पादन के लिए, जहाँ पे इससे संबंधित सारे रिसर्च होंगे, ठीक है, और उससे संबंधित सारी टेक्नोलॉजी की बात की जाएगी। आगे है कृषि ऋण। कृषि ऋण के बारे में बात करें तो कृषि ऋण के लक्ष्य को पशुपालन, डेयरी और मत्स्य पालन पर ध्यान केंद्रित करते हुए बीस लाख करोड़ तक बढ़ाया जाएगा कृषि ऋण। आगे दे, देखते हैं मत्स्य पालन। मत्स्य पालन में छह हज़ार करोड़ रुपए का बजट रखा गया है, जिसके अंतर्गत पी एम मत्स्य संपदा योजना के नाम से एक नई उप योजना चलाई जाएगी, जो मछुआरों, मछली विक्रेता, सूक्ष्म लघु उद्यम अपने कार्य में जो लगे हैं उनके लिए होगी। तो यहाँ पे आपको दो चीज़ें ध्यान रखना है, एक तो ये पी एम मत्स्य संपदा योजना और इसके लिए छः हज़ार करोड़ रुपए की राशि। सहकारिता पर सहकार से समृद्धि के विजन को हासिल करने का मॉडल लाया जाएगा, इसको ध्यान रखना है। आगे आपको इसी में देखना है कि एक राष्ट्रीय सहकारी डेटाबेस तैयार किया जाएगा। तो ये राष्ट्रीय सहकारी डेटाबेस जो होगा वो किसके लिए होगा, वो होगा राष्ट्रीय सहकारी डेटाबेस जो होगा वो सहकारिता को बढ़ावा देने के लिए होगा। इसमें इतनी सी महत्वपूर्ण बात थी, इसलिए ज़्यादा हम लोग यहाँ पे देख नहीं रहे हैं। अगले पाँच वर्षों में कवर नहीं किए गए हैं उनको भी, उन पंचायतों को भी जोड़ा जाएगा। डेयरी सहकारी सोसाइटी की स्थापना की जाएगी, ये याद रखना है आपको, यहाँ पे डेयरी सहकारी सोसाइटी की स्थापना की जाएगी। स्वास्थ्य, शिक्षा तथा कौशल वर्धन के क्षेत्र में यदि हम लोग देखें तो यहाँ पर एक बात की गई है कि एक सौ सत्तावन मेडिकल कॉलेज जो हैं उनके साथ एक सौ सत्तावन नए नर्सिंग कॉलेज, अर्थात मेडिकल कॉलेज के साथ साथ हर एक मेडिकल कॉलेज के साथ साथ एक नया नर्सिंग कॉलेज स्थापित किया जाएगा। तो मतलब एक सौ सत्तावन मेडिकल कॉलेज जो खोले गए दो हज़ार चौदह से, उसमें एक एक नए नर्सिंग होम भी अटैच किए जाएंगे। ठीक है। स्किल्स सॉरी स्किल नहीं सिकल सिकल सेल एनीमिया रक्त से संबंधित ये रोग है, रक्ताल्पता का रोग है, जिसमें आर बी सी का आकार जो होता है वो हाशिए के आकार का हो जाता है, ये इसकी पहचान है। इसके उन्मूलन के लिए प्रयास किया गया है। तो वर्ष दो हज़ार सैंतालीस तक सिकल सेल एनीमिया को उन्मूलन करने के लिए एक मिशन की शुरुआत की जाएगी। तो इसका जो लक्ष्य रखा गया है दो हज़ार सैंतालीस रखा गया है। आपसे परीक्षा में क्या पूछ लेता है, आपसे परीक्षा में पूछ लेता है सिकल सेल एनीमिया के उन्मूलन का लक्ष्य कब तक के लिए रखा गया है, तो यहाँ से आपको याद रखना है दो हज़ार सैंतालीस तक बजट में चर्चा की गई है। मैं यहाँ पे इस पी डी एफ के माध्यम से इसलिए आपको ये बता रहा हूँ कि ये सारी चीज़ें न्यूज़ डिस्कशन में सामान्यतः नहीं आ पाती हैं। इसके लिए ज़रूरी होता है न्यूज़ में वो आता है जो जनता को अच्छा लगे, न्यूज़ में वो आता है जो आम जन के लिए हो। लेकिन ये जो चीज़ें हैं ये परीक्षार्थियों के हिस्से आती हैं और परीक्षार्थियों के पेपर में रहती हैं, इसलिए इनका आ, आप लोग को ही इनको देखना है और इनका सेवन करना है। तो सिकल सेल एनीमिया जनजातीय क्षेत्रों में जागरूकता सृजन, जीरो से चालीस वर्ष के आयु वर्ग के सात करोड़ लोगों को यूनिवर्सल स्क्रीनिंग, केंद्रीय मंत्रालय और राज्य सरकारों के सहयोग पर प्रयासों के माध्यम से काउंसलिंग काउंसलिंग किया जाएगा। तो ये बात आपको समझना है, ठीक है। चिकित्सा अनुसंधान के क्षेत्र में जो कुछ काम किए जा रहे हैं उसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। यहाँ पे <clears throat> एक नया शब्द आया, फार्मा नवाचार, फार्मा इनोवेशन। फार्मा इनोवेशन के क्षेत्र में फार्मास्यूटिकल कंपनियों को प्रोत्साहित करने के लिए कुछ उत्कृष्टता केंद्र स्थापित किए जाएंगे, इस पे ध्यान रखना है। चिकित्सा उपकरणों हेतु बहु विषयक पाठ्यक्रम लगाए लाए जाएंगे। चिकित्सा उपकरणों को बनाने से संबंधित बहुविषयक पाठ्यक्रम की संकल्पना की गई है। अध्यापकों को प्रशिक्षण दिया जाएगा। तो यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान रखना है कि जो नवोन्मेषी शिक्षा विज्ञान, पाठ्यचर्या पाठ्यचर्या सतत सतत पेशेवर विकास, डिपिस्टिक सर्वेक्षण और आई सी टी कार्यान्वयन के माध्यम से अध्यापकों को पुनः परिकल्पित किया प्रशिक्षण परिकल्पित किया गया है। इसमें जिला स्तर पर जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थानों को जीवंत उत्कृष्ट संस्थान के रूप में तैयार किया जाएगा। ये इंपॉर्टेंट बात हो सकती है, ठीक है। इसके बाद बच्चों और किशोरों के लिए राष्ट्रीय डिजिटल पुस्तकालय, ये यहाँ पर एक अच्छी बात कही गई है कि बच्चों और किशोरियों मतलब किशोर और बच्चों और किशोरों के लिए अलग अलग इलाकों, भाषाओं, विषयों, स्तर स्तरों, है ना, आ, हम्म विषयों और स्तरों में गुणवत्तापूर्ण पुस्तकें विभिन्न उपकरणों के माध्यम से उपलब्ध कराने के लिए एक राष्ट्रीय डिजिटल पुस्तकालय की स्थापना की जाएगी। ये पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। राज्यों में उनके लिए पंचायत तथा वार्ड स्तर पर प्रत्यक्ष पुस्तकालय स्थापित करने के लिए राष्ट्रीय डिजिटल पुस्तकालय स्थापित किए जाएंगे। अर्थात जो आगे इसमें शायद बात भी कही गई है कि कोरोना काल में, कोविड काल में जो शिक्षा का या ज्ञान विज्ञान का जो प्रसार प्रसार कम हो पाया है, विद्यार्थियों में पढ़ने की जो रुचि कम हुई है, उसकी प्रतिपूर्ति के लिए यह लाया गया है। यहाँ पे लिखा है अधिगम क्षति को पूर्ति के लिए, यही लिखा हुआ है कि क्षति हुई है उसको कंप्लीट करने के लिए यहाँ पे यह प्रयास किया जाएगा इन पुस्तकालयों के माध्यम से। क्लियर है, इनको आपको ध्यान रखना है। मतलब पढ़ने की संस्कृति बढ़े, उस पढ़ने की संस्कृति को बढ़ाने के लिए प्रयास किया जाएगा। ठीक है, यहाँ याद रखना है इस बात को। आगे देखते हैं, इसके आगे तो प्राथमिकता नंबर टू, ये जितनी भी बातें हमने बताई वो प्राथमिकता नंबर टू पे था, मतलब सप्तऋषि के एक हिस्से में था जिसमें था समावेशी विकास को बढ़ावा देना। प्राथमिकता नंबर टू है, थोड़ा सा वीडियो लंबा होगा क्योंकि पूरी आ, पूरी की पूरी बात हम लोग करने जा रहे हैं, तो थोड़ा सा आपको इस पर सब्र करके ये देखना होगा। अंतिम छोर व व्यक्ति, अंतिम छोर व व्यक्ति तक पहुंचना। सरकार का लक्ष्य होगा कि जितने भी अंतिम छोर के व्यक्ति हैं उन तक विभिन्न स्कीमों के माध्यम से सरकार पहुंचे और उनके लिए कुछ न कुछ करे। आयुष, मत्स्य पालन, पशुपालन, डेयरी, कौशल विकास का काम उनके लिए करे, इस बात की चर्चा की गई है। और उन्होंने एक बात स्पष्ट रूप से कही है कि प्रधानमंत्री वाजपेयी की सरकार ने जनजातीय कार्य मंत्रालय तथा पूर्वोत्तर क्षेत्र विकास विभाग का गठन किया था। तो यहाँ पे ये भी इम्पोर्टेंट हो जाता है कि जनजातीय कार्य मंत्रालय एवं पूर्वोत्तर क्षेत्र विकास का गठन अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार में किया गया था। सन न लिख करके उन्होंने सीधे नाम लिखा है। सन लिखने से हो सकता है कि दुविधा होती कि आप समझते कि कांग्रेस ने किया है, शायद ऐसा किया गया हो, पर उसे हमारा ज़्यादा लेना देना नहीं है। क्लियर। अटल बिहारी वाजपेयी ने किया था जनजातीय कार्य विकास मंत्रालय का गठन, याद रखना है। आकांक्षी जिले और ब्लॉक कार्यक्रम, इन्होंने कहा कि हम पाँच सौ ब्लॉकों को कवर करते हुए आकांक्षी ब्लॉक कार्यक्रम शुरू करेंगे। मतलब समग्र विकास के लिए स्वास्थ्य, पोषण, शिक्षा, कृषि, जल संधान के लिए आकांक्षी जिला बनाया जाएगा और उसी के जिलों के अंतर्गत आकांक्षी ब्लॉक बनाया जाएगा, जिसमें पाँच सौ ब्लॉकों को कवर किया जाएगा। पहले ये बात लिखी गई है। प्रधान आकांक्षी जिलों के बाद यहाँ पर एक नई स्कीम की चर्चा की गई है, इसको ध्यान रखना है। पी वी टी जी विकास मिशन। पी वी टी जी क्या है? पी वी टी जी है संवेदनशील जनजाति समूह। इसका फुल फॉर्म याद रखना है आपको, पार्टिकुलरली particularly P B vulnerable tribal groups, particularly vulnerable tribals groups, ठीक है, इसके बारे में एक नया मिशन शुरू किया जाएगा, इनको आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, आगे इसके लिए राशि भी इन्होंने बता दी है, पंद्रह सौ करोड़ रुपए अगले तीन वर्षों में इस मिशन के लिए लाया जाएगा। एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय चर्चा की गई है जनजाति विकास के लिए, तो जनजाति विकास में एकलव्य मॉडल आदिवासी विद्यालय खोले जाएंगे अगले तीन वर्षों में। अगले तीन वर्षों का मतलब होता है दो हज़ार तेईस से दो हज़ार छब्बीस के बीच में साढ़े तीन लाख जनजाति छात्रों के लिए चलाए जा रहे सात सौ चालीस एकलव्य मॉडल आवासीय स्कूलों के लिए अड़तीस हज़ार आठ सौ नए अध्यापकों का भर्ती अध्यापकों की भर्ती की जाएगी, इसको भी याद रखना है। सूखा प्रवण क्षेत्रों के लिए जल, सूखा की बात आती है तो कर्नाटक पहले नंबर पर आता है और उस सूखा प्रवण क्षेत्र में रखा गया उसको, और सूखा प्रवण क्षेत्रों के लिए सूक्ष्म सिंचाई सुविधा मुहैया कराई जाएगी, संधारणी सूक्ष्म सिंचाई सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। ठीक है, पी एम आवास की थोड़ी सी बात की गई है। पी एम आवास के लिए इसमें जो चर्चा की गई उसको थोड़ा सा देखते हैं हम लोग। पी एम आवास योजना के लिए छाछठ प्रतिशत बढ़ाकर परिव्यय जो बढ़ा दिया गया है, छाछठ प्रतिशत बढ़ा करके seven nine crore sorry seven nine thousand crore अर्थात उन्यासी करोड़ रुपए से अधिक कर दिया गया है। भारत साझा पुरालेख निधान, भारत श्री योजना, यहाँ पे एक नई योजना की चर्चा की गई है, भारत श्री योजना। याद रखिएगा भारत श्री योजना। एक हमने आपको बताया अन्न श्री योजना जो कि मिलेट या मोटा अनाज से रिलेटेड है। यहाँ पे भारत श्री योजना का संबंध है भारत साझा पुरालेख निधान। एक डिजिटल पुरालेख संग्रहालय में प्रथम चरण में एक लाख प्राचीन पुरालेखों के डिजिटलीकरण के साथ स्थापित किया जाएगा, इसको आपको ध्यान रखना है। ठीक है, आगे है निर्धन कैदियों की सहायता। ऐसे कैदी जिन जो अपना जुर्माना नहीं भर पाते उनके लिए भी सरकार ने कुछ सोचा है और उनको भी वित्तीय सहायता उपलब्ध कराया जाएगा। आगे आगे है प्राथमिकता नंबर तीन, अवसंरचना और निवेश पर काम। मतलब सरकार इंफ्रास्ट्रक्चर पर निवेश का काम करेगी जिससे रोजगार सृजन होंगे, ये बात बताई जाएगी इसमें। ठीक है, विकास और रोजगार के संवाहक के रूप में पूंजीगत निवेश तैंतीस प्रतिशत की तीव्र वृद्धि करके दस लाख करोड़ किया जा रहा है, जो कि जी डी पी का तीन दशमलव तीन प्रतिशत होगा। अर्थात विकास और रोजगार के संवाहक के रूप में पूंजीगत निवेश को जी डी पी का तीन दशमलव तीन प्रतिशत बनाया जा रहा है। तो अब पूंजीगत निवेश का जो परसेंट है वो कितना हो गया है, दस लाख करोड़ तक हो जाएगा तीन दशमलव तीन प्रतिशत की वृद्धि के साथ, जो कि बीस के मतलब उन्नीस बीस के परिव्यय से लगभग तीन गुना अधिक है। ठीक है, इसके बाद प्रभावी पूंजीगत व्यय, प्रभावी पूंजीगत व्यय का बजट सत्रह दशमलव सात लाख करोड़ होगा, जो कि जी डी पी का साढ़े चार प्रतिशत कहलाएगा। इनको एक एक लाइन में याद रखना है, चाहे तो आप इसकी स्क्रीनशॉट रख सकते हैं जहाँ जहाँ पे हमने अंडरलाइन किया है, और ये आप सहेज के रखिए, परीक्षा के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे। ठीक है, इसी प्रकार अवसंरचना के विकास में राज्य सरकारों को पचास वर्षों के लिए, पचास वर्षों के लिए कितना, पचास वर्षों के लिए ब्याज मुक्त ऋण और को और एक वर्ष जारी रखने का निर्णय लिया गया है। अर्थात पचास वर्षीय ब्याज मुक्त ऋण अभी सरकार देती रहेगी राज्य सरकारों को विभिन्न अवसंरचनाओं के विकास के लिए। ठीक है, आगे ध्यान रखना है जो अगला पॉइंट इंपॉर्टेंट है, रेलवे। रेलवे के परिव्यय में वृद्धि की गई है। रेलवे के लिए दो दशमलव चार जीरो लाख करोड़ के पूंजीगत, मतलब two point four zero lakh crore के पूंजीगत परिव्यय का प्रावधान किया गया है, जो कि दो हज़ार तेरह चौदह में किए गए परिव्यय से लगभग नौ गुना ज़्यादा है, तो इसको भी बढ़ाया गया है। मतलब रेलवे का अच्छा विकास होगा इस पैसे के माध्यम से। ठीक है, लॉजिस्टिक की बात करें, लॉजिस्टिक मतलब संभार तंत्र, जहां से सामान को ले जाया ले जाया जाता है उसको लॉजिस्टिक कहते हैं। मतलब वो पूरा सिस्टम जिससे सामान आता है दूसरे स्थान तक पहुंचता है, जिसमें ट्रांसपोर्ट सिस्टम शामिल होता है, रोड शामिल होता है, कनेक्टिविटी शामिल होती है, उसमें शामिल जो लोग होते हैं वो सब सिस्टम को मिला करके एक साथ लॉजिस्टिक सिस्टम कहा जाता है। इसके लिए पंद्रह हज़ार करोड़ सहित पचहत्तर हज़ार करोड़ के निवेश के साथ प्राथमिकता दी जाएगी। इसको इस इसके अंतर्गत पत्तन, कोयला, इस्पात, उर्वरक और खाद्यान्न क्षेत्रों के लिए विभिन्न प्रकार की सेवाएं शुरू की जाएंगी। कनेक्टिविटी को बढ़ावा देने के लिए पचास अतिरिक्त हवाई अड्डे, ध्यान दीजिएगा, पचास अतिरिक्त हवाई अड्डे, हेलीपोर्ट, वाटर एरोड्रोम और एडवांस लैंडिंग ग्राउंड का पुनरुद्धार किया जाएगा। ठीक है, इसको आपको याद रखना है। भविष्य के संधारणी शहरों का विकास किया जाएगा, इस बजट में बात की गई है, भविष्य के संधारणी शहरों की चर्चा की गई है। ठीक है, म्यूनिसिपल बॉन्ड के लिए शहरों को तैयार किया जाएगा। शहरी अवसंरचना विकास निधि पर थोड़ा सा हम लोग बात कर लें। शहरी अवसंरचना विकास निधि, शहरी अवसंरचना विकास निधि मतलब are I D F की तरह ही चलाया जाएगा। U I D F rural infrastructure development fund पहले से ही चलाया जा रहा था, इसी की तर्ज पर अब you I D F की स्थापना की जाएगी, अर्थात urban urban infrastructure development fund दिया जाएगा, जिसमें टीयर टू और टीयर तीन के शहरी क्षेत्र बनाए जाएंगे। इसके लिए एक हज़ार करोड़ प्रति वर्ष की धनराशि उपलब्ध कराई जाएगी। इसको उड़ता उड़ता देख लीजिए। प्राथमिकता नंबर चार, सक्षमता को बढ़ाने वाला, मतलब सप्तऋषि का चौथा ऋषि जो है वो है सक्षम सक्षमता को बढ़ाने वाला। प्रधानमंत्री ने अपने उद्घोष उद्घोषणा में कहा था कि सुशासन राष्ट्र की प्रगति का मूल मंत्र है। सुशासन, प्रधानमंत्री जी सुशासन की बात कर रहे हैं। सुशासन राष्ट्र की प्रगति का मूल मंत्र है। हमारी सरकार ऐसी पारदर्शी और जवाबदेही प्रशासन की व्यवस्था करने के लिए प्रतिबद्ध है जो आम नागरिकों की बेहतरी और कल्याण के लिए कार्य करे। तो आम नागरिकों को शामिल किया जाएगा। मिशन, इसके अंतर्गत मिशन कर्म योगी, मिशन कर्मयोगी चलाया जाएगा, जिसमें क्षमता निर्माण योजनाएं आएंगी। मिशन मिशन कर्मयोगी के अंतर्गत I got कर्मयोगी नामक का एक प्लेटफॉर्म शुरू किया जाएगा। इंपॉर्टेंट है, I got कर्मयोगी नामक प्लेटफॉर्म शुरू किया गया है, जिस पर लाखों सरकारी कर्मचारियों को अपने कौशल का उन्नयन करने के लिए लोक केंद्रित दृष्टिकोण अपनाने के लिए निरंतर सीखने के अवसर मिलेंगे। तो मिशन कर्मयोगी के अंतर्गत I got कर्मयोगी नामक एक प्लेटफॉर्म किसके लिए किया गया है? सरकारी कर्मचारियों की क्षमता संवर्धन के लिए, याद रखना है। व्यापारिक सुगमता को बढ़ावा देने के लिए उनतालीस हजार से अधिक अनुपालनाओं पर काम किया गया है। ठीक है, थोड़ा सा यहाँ पर विशेष तौर पर हम लोग चर्चा करना चाहेंगे ए आई पर। कृत्रिम बुद्धिमत्ता, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी के लिए उत्कृष्टता केंद्र की स्थापना की जाएगी। इसको हम लोग थोड़ा सा पढ़ते हैं। कृत्रिम बुद्धिमत्ता को भारत में बनाएं एवं कृत्रिम बुद्धिमत्ता से भारत के लिए कार्य करें, मतलब A I A I in India, ठीक है ना, मेक इन इन इंडिया, और वो किसके लिए? फॉर इंडिया। मतलब भारत में कृत्रिम बुद्धिमत्ता बनाई जाए और वह भारत के लिए कार्य करे, इस विजन को ध्यान में रखते हुए कृत्रिम बुद्धिमत्ता के तीन उत्कृष्टता केंद्र भारत में शुरू किए जाएंगे। कितने? तीन उत्कृष्टता केंद्र शुरू किए जाएंगे। यही सारे प्रश्न बाद में परीक्षाओं में बनते हैं और इन प्रश्नों का उत्तर आपको जनरली सामान्यतः बिना पूरी पी डी एफ पढ़े नहीं मिल पाता है, जिस पर हमने कोशिश की है कि जहाँ जहाँ परीक्षा वाले पुट हैं उनको डायरेक्ट आपके सामने क्यों न रखा जाए। तो इसकी अगली कड़ी में हम लोग देखते हैं राष्ट्रीय डाटा शासन नीति, राष्ट्रीय डाटा शासन डाटा शासन नीति। स्टार्टअप और शिक्षाविदों द्वारा नवाचार और अनुसंधान शुरू करने के लिए राष्ट्रीय डाटा शासन नीति लाई जाएगी। तो नेशनल डेटा गवर्नेंस पॉलिसी आने वाली है, अभी आएगी। National data governance policy, national data governance policy लाई जाएगी, ठीक है, जो स्टार्टअप और शिक्षाविदों द्वारा नवाचार अनुसंधान कार्य को बढ़ाए बढ़ावा देगी। अपने ग्राहकों को जाने, के वाई सी प्रक्रिया का सरलीकरण किया जाएगा। मतलब इसमें अभी जो है वो एक आकार सबके लिए, one map for one size scale for all की तकनीकी अपनाई जा रही है। उसके बाद जोखिम आधारित मानदंड पर इसको सरल किया जाएगा, जोखिम आधारित मानदंड के आधार पर इसको सरल किया जाएगा। पहचान और पते का अद्यतनीकरण के लिए वन स्टॉप समाधान, आधार कार्ड में या विभिन्न एजेंसियों के जो पते वगैरह हैं उनमें संशोधन की जो प्रक्रियाएं जटिल हो जटिल होती है उनको आसान किया जाएगा। ये बात यहाँ पे लिखी। सामान्य बिजनेस पहचानकर्ता मतलब जो स्थायी पैन होता है उसके लिए भी कुछ इसमें सरलीकृत किया जाएगा। एकीकृत फाइलिंग प्रक्रिया, विभिन्न सरकारी एजेंसियों को पास पास अलग अलग प्रस्तुत करने की अपेक्षा से बचने के लिए, मतलब जो सरकारी कार्यालय होते हैं जो विभिन्न अलग अलग भागों में बटे होते हैं उनको एक जगह लाया जाएगा एकीकृत फाइलिंग प्रक्रिया के तहत। ठीक है, नेक्स्ट इसमें है विवाद से विश्वास, सूक्ष्म लघु मध्यम उद्यमों के लिए राहत है। तो कई बार क्या होता था कि जो विवाद हो जाते थे उनको निपटाने के लिए विवाद से विश्वास फर्स्ट और विवाद से विश्वास सेकंड योजनाएं लाई जाएंगी। इसमें होगा क्या कि किसी भी विवाद की स्थिति में जो जब्ते राशि होगी उसका पंचानवे प्रतिशत भाग सरकार और सरकारी उद्यमों द्वारा पार्टी को लौटा दिया जाएगा। ठीक है, इसके अलावा संविदागत विवादों का निपटान श्रेणीकृत निपटान भर शर्तों के आधार पर किया जाएगा। ये इनको देख लेना है, उतना ज़्यादा हमारे लिए ज़रूरी नहीं है, फिर भी बजट में हमने इसको देख लिया। राज्य सहायता मिशन, राष्ट्रीय प्राथमिकताओं की दिशा में हमारे सामूहिक प्रयासों के लिए नीति आयोग का राज्य सहायता मिशन तीन वर्षों के लिए जारी रहेगा। परिणाम आधारित वित्त पोषण इनपुट आधारित परिणाम आधारित में बदल दिया जाएगा। ई न्यायालय ई न्यायालय ई न्यायालय न्याय प्रशासन में दक्षता लाने के लिए न्याय प्रशासन में दक्षता लाने के लिए सात हजार करोड़ के परिव्यय से ई न्याय ई न्यायालय परियोजना का चरण तीन शुरू होगा। तो कई बार यहीं से प्रश्न उठा लिया जाएगा कि ई न्यायालय परियोजना का कौन सा चरण शुरू किया जाएगा, चरण तीन। कितना बजट, सात हजार करोड़ रुपए का बजट दिया गया है। ठीक है, इनको ध्यान रखना है। यदि आप ये पी डी एफ चाहते हैं तो इस पी डी एफ को आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से, जो टॉपर्स वाली बात, M P P S C toppers वाली बात और Shree Sundaram Academy का जो टेलीग्राम ग्रुप है वहाँ से आप प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट, फिटनेक सेवाएं। यहाँ पर एक नया शब्द आपको मिल रहा है, fitnech sorry fintech fintech services. Fintech Bharat में फिनटेक सेवाओं के भारत में फिनटेक सेवाओं के फिनटेक सेवाओं के डिजिटलीकरण के लिए प्रयोग फिनटेक सेवाओं को हमारे डिजिटल सार्वजनिक अवसंरचना जिसमें आधार, पी एम जनधन योजना, B D O, K Y C, India stack और यू पी आई शामिल हैं, को सुगम बनाया जाएगा। तो ध्यान देना, यहाँ पे जितनी चीज़ें लिखी हैं उन सबको एक साथ हम लोग कहते हैं फिनटेक सेवाएं। फिनटेक सेवाएं वो सेवाएं हैं जिसमें हमको फिंगर इस्तेमाल करना होता है। ठीक है, निकाय डिजी लॉकर, डिजी लॉकर हम लोग जानते हैं कि हमारा जो डिजिटल डॉक्यूमेंट का प्लेटफॉर्म होता है उसको थोड़ा सा और सक्षम बनाया जाएगा। ठीक है, यहाँ पे ये बात लिखी है। फाइव जी सेवाएं, ये हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। फाइव जी सेवाओं के संदर्भ में जो बजट में बात की गई है वो ये है कि फाइव जी सेवाओं का प्रयोग करते हुए एप्लीकेशन तैयार करने के लिए इंजीनियरिंग संस्थाओं में से एक सौ प्राथमिक प्रयोगशालाएं संस्थापित की जाएंगी। कितनी? एक सौ, सौ पूरी की पूरी सौ प्राथमिक प्रयोगशाला स्थापित की जाएगी। ठीक है, इसके साथ साथ इन प्रयोगशालाओं के साथ साथ स्मार्ट कक्षाओं, सूक्ष्म कृषि, इंटेलिजेंट परिवहन प्रणाली और हेल्थ केयर एप्लीकेशन को भी कवर किया जाएगा। ठीक है, प्रयोगशाला से उत्पन्न हीरे एल डी जी, प्रयोगशाला से उत्पन्न हीरों को भी उसी तरह से ट्रीट किया जाएगा जैसे कि दूसरे हमारे खदानों से हीरे प्राप्त होते हैं। दूसरा L D G, L D G ऐसे हीरा होता है। ठीक है, हीरे की सबसे बड़ी खदान हम लोग जानते हैं हमारे मध्य प्रदेश में है, हीरे की सबसे बड़ी खदान पन्ना में है ना। इसी प्रकार से जो प्रयोगशाला में हीरे बनते हैं वो भी हमारे लिए पर्यावरण हितैषी है, उनको भी बढ़ावा दिए जाने की बात की गई है। ठीक है, आगे हम लोग एल डी जी हीरे की बात प्राथमिकता नंबर पाँच पे बात करेंगे। प्राथमिकता नंबर पाँच जो है वो हरित विकास से संबंधित है, ग्रीन एनर्जी से संबंधित है। ग्रीन एनर्जी, ग्रीन एनर्जी मानवीय प्रधानमंत्री सॉरी माननीय प्रधानमंत्री ने पर्यावरण के प्रति पर्यावरण के प्रति सजग जीवन शैली के आंदोलन को गति देने के लिए लाइफ अथवा पर्यावरण के लिए जीवन शैली की संकल्पना प्रस्तुत की गई है, L I F E life. ठीक है, पर्यावरण पर्यावरण के लिए जीवन शैली की संकल्पना प्रस्तुत की गई है। ठीक है, तो लाइफ फॉर एनवायरनमेंट। भारत हरित उद्योग और आर्थिक परिवर्तन लाने के लिए वर्ष दो हज़ार सत्तर तक पंचामृत तथा निवल शून्य कार्बन उत्सर्जन की ओर दृढ़ता से आगे बढ़ा जा रहा है। तो यहाँ पर एक तो हरित विकास के लिए लाइफ कार्यक्रम और दूसरा पंचामृत कार्यक्रम। पंचामृत कार्यक्रम दो हज़ार सत्तर तक ये कार्बन को शून्य कार्बन को शून्य उत्सर्जन मतलब शून्य कार्बन उत्सर्जन की ओर आगे लक्ष्य रखा गया है। कब तक के लिए? दो हज़ार सत्तर तक के लिए। ठीक है, इनको ध्यान से देख लेना है। हरित हाइड्रोजन मिशन के लिए उन्नीस हज़ार सात सौ करोड़ रुपए का बजट रखा गया है। जो हमारा लक्ष्य है कि हम दो हज़ार तेईस तक पाँच एम एम टी का वार्षिक उत्पादन का लक्ष्य जो है वो हासिल कर लेंगे। दो हज़ार तीस तक पाँच एम एम टी कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य रख लेंगे, मिलियन मीट्रिक टन का लक्ष्य रखा गया है। ठीक है, इसको याद रखना है। <clears throat> ऊर्जा परिवर्तन, इस बजट में पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय द्वारा ऊर्जा परिवहन तथा निवल शून्य उद्देश्यों और ऊर्जा सुरक्षा की दिशा में प्राथमिकता प्राप्त पूंजीगत निवेशों के लिए पैंतीस हजार करोड़ रुपए का प्रावधान किया जा रहा है। इनको याद रखना है। ठीक है, आगे आगे इस बजट में हमारे लिए है ऊर्जा भंडारण परियोजनाएं। ऊर्जा भंडारण परियोजनाओं के अंतर्गत चार हज़ार एम डब्ल्यू एच की क्षमता वाली बैटरी ऊर्जा का उत्पादन किया जाएगा। ठीक है, इसी में हमें आगे देखना है नवीकरणीय ऊर्जा का निष्क्रमण, तेरह गीगावाट नवीकरणीय ऊर्जा के निष्क्रमण और ग्रिड एकीकरण के लिए अंतर्राज्यीय परिपार्षण प्रणाली बीस हज़ार सात सौ करोड़ रुपए के निवेश से लाई जाएंगी। हरित ऋण हरित ऋण क्रेडिट कार्यक्रम, यहाँ पे ग्रीन जो हमारा हरित ऊर्जा प्रावधान है उसके अंतर्गत हरिन हरित ऋण क्रेडिट मतलब ग्रीन क्रेडिट कार्यक्रम लाया जाएगा, इसको बढ़ावा दिया जाएगा। ठीक है, इसको ध्यान रखना है आप लोग को। इसके अलावा पीएम प्रणाम, ये अच्छी योजना, पीएम प्रणाम पृथ्वी माता के पुनरुद्धार, इसके प्रति जागरूकता, पर्यावरण से संबंधित योजना है, ध्यान रखिएगा। पृथ्वी माता के पुनरुद्धार पुनरुद्धार इसके प्रति जागरूकता, पोषण और सुधार हेतु प्रधानमंत्री कार्यक्रम राज्यों और राज्य संघ क्षेत्रों को रासायनिक उर्वरकों के संतुलित प्रयोग तथा इनके स्थान पर वैकल्पिक उर्वरकों के प्रयोग को बढ़ावा देने के लिए पीएम प्रणाम योजना चलाई गई है। ठीक है, मतलब इसका संबंध क्या है, पर्यावरण पृथ्वी माता का पुनरुद्धार, मतलब इसको आप कह सकते हैं कि मृदा संरक्षण से संबंधित ये योजना है। गोवर्धन स्कीम, गोवर्धन स्कीम, गोवर्धन का संक्षिप्त फॉर्म भी यहाँ पे बहुत अच्छा बनाया गया है, मतलब अच्छा प्रयास किया गया यहाँ पे। Galvanising organic bio agri agro resourcing Dhan, Gobardhan. ठीक है, देखिए ऐसा लिखेंगे G O, galvanising organic bio agro resources, गोबर का ये full form, galvanising organic bio agro resources, और उसके बाद लगा दिया इन्होंने धन, ये स्कीम बन गई क्या, गोवर्धन स्कीम। इसमें क्या होगा, पाँच सौ नए अवशिष्ट से आमदनी संयंत्रों को चक्रीय अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देने के लिए किया जाएगा। इनमें से दो सौ कंप्रेस्ड बायोगैस अर्थात सी बी जी संयंत्र शामिल होंगे, जिनमें शहरी क्षेत्रों में पचहत्तर, यहीं से सब प्रश्न बनते हैं, शहरी क्षेत्रों में पचहत्तर तथा तीन सौ समुदाय स्तर पर क्लस्टर आधारित संयंत्र लगाए जाएंगे, जिनमें कुल लागत है दस हजार करोड़ रुपए। भाग खा में इसका और चक्र की जिक्र किया जाएगा, यहाँ पे ध्यान रखना है। आगे भारतीय प्राकृतिक खेती बायो इनपुट संसाधन, भारतीय प्राकृतिक खेती बायो इनपुट रिसोर्स सेंटर के लिए इसमें दस हजार बायो इनपुट रिसोर्स केंद्र स्थापित किए जाएंगे अगले तीन वर्षों में, ये हमें याद रखना है। एक योजना मिष्टी के नाम से है, तटीय पर्यावास और ठोस आमदनी के लिए मैंगू पहल मिस्ती, मिस्ती जो है वो मनरेगा के तहत तटीय क्षेत्रों में मैंग्रोव के संरक्षण के लिए लाया गया है, मैंग्रोव पौधारोपण के लिए, मैंग्रोव पौधों के लिए, ठीक है ना। मिष्टी नाम है अमृत धरोहर। अमृत धरोहर वो धरोहरें हैं जिनको विश्व स्तर पर पहचान मिली है। इसमें प्रधानमंत्री ने सबसे पहले हाल में मन की बात में कहा था कि हमारे देश में रामसर साइटों की संख्या कुल पचहत्तर हो गई है, जो कि दो हज़ार चौदह से पहले छब्बीस थी, तो छब्बीस से बढ़कर पचहत्तर रामसर साइट हो गई हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब इनको अमृत धरोहरों के अंतर्गत शामिल किया जा रहा है। क्लियर है। इसके बाद हम लोग देखें तटीय नौवहन। तटीय नौवहन के क्षेत्र में पी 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 मॉडल पर काम किया जाएगा और उसको विकास किया जाएगा। वाहनों का प्रतिस्थापन, यहाँ पर एक अच्छी न्यूज़ है, अच्छी अच्छी खबर है कि बजट दो हज़ार इक्कीस बाईस में उल्लेखित वाहन स्क्रैपिंग नीति, वाहन स्क्रैपिंग नीति, जो वाहन पुराने हो गए हैं जिनसे ज़्यादा प्रदूषण होता है उनको स्क्रैपिंग के लिए भेजा जाएगा और सरकारी वाहन, ऐसे सभी सरकारी वाहन, एम्बुलेंस आदि बदले जाएंगे। ठीक है। प्राथमिकता नंबर छः है युवा शक्ति। प्राथमिकता नंबर छः है युवा शक्ति। युवा शक्ति के विकास के लिए, अमृत पीढ़ी में विकास के लिए, अमृत पीढ़ी के सपने को साकार मदद करने के लिए उनके कौशल वर्धन को लक्ष्य रखा गया है, कौशल वर्धन का लक्ष्य रखा गया है। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना चार पॉइंट ज़ीरो, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना चार पॉइंट ज़ीरो चलाई जाएगी, जिसके माध्यम से स्किल डेवलपमेंट का काम होगा। इसके अंतर्गत ऑन जॉब प्रशिक्षण, उद्योग साझेदारी, विभिन्न प्रकार के पाठ्यक्रमों का संरेखन, ठीक है, डाटा एंट्री, इंडस्ट्री सॉरी यह योजना इंडस्ट्री फोर पॉइंट ज़ीरो जैसे कोडिंग, ए आई, बुद्धिमत्ता, robotics, mechatronics, I O T, three D printing, ड्रोनों, software जैसे मतलब सॉफ्ट स्किल जैसे तीस स्किल इंटरनेशनल मतलब युवाओं को अंतर्राष्ट्रीय अवसरों के लिए कौशल प्रदान करने के लिए अलग अलग राज्यों में इसके लिए तीस स्किल इंडिया इंटरनेशनल सेंटर स्थापित किए जाएंगे। इसके अलावा स्किल इंडिया डिजिटल प्लेटफॉर्म विकसित किया जाएगा। राष्ट्रीय प्रशिक्षुता प्रशिक्षुता प्रोत्साहन योजना सैंतालीस लाख युवाओं को को वृत्ति का सहायता प्रदान करने के लिए डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर किया जाएगा, ट्रांसफर स्कीम शुरू की जाएगी। पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए सबसे इम्पोर्टेंट कुछ तत्व होते हैं जिनके लिए इस बजट में प्रावधान किया गया है। तो सबसे पहले तो पचास गंतव्यों का चैलेंज मोड में चयन किया जाएगा। इसके लिए connectivity, virtual connectivity, tourist guide, food street और सुरक्षा कवच जैसे विभिन्न पहलुओं पर काम किया जाएगा। देखो अपना देश पहल का उद्देश्य हासिल करने के लिए देखो अपना देश स्कीम चलाई जाएगी, है ना। देखो अपना देश पहल इसमें शामिल किया जाएगा। स्वदेश दर्शन योजना शुरू की गई थी, है ना। वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम शुरू किया गया था, उसको इस पे जोड़ा जाएगा और उसके लिए विभिन्न सुविधाएं उपलब्ध कराई जाएंगी, ठीक है। इसके अलावा यूनिटी मॉल, ये भी एक बहुत अच्छी पहल है। यूनिटी मॉल राज्यों को उनके स्वयं के ओ डी ओ पी, एक जिला एक उत्पाद, जी आई उत्पाद और अन्य हस्तशिल्प उत्पादों को बढ़ावा देने के लिए, उनकी बिक्री करने के लिए और शेष राष्ट्रों में ऐसे उत्पादों के स्थान उपलब्ध करवाने के लिए प्रमुख पर्यटन केंद्रों पर अथवा उनकी वित्तीय राजधानी में एक यूनिटी मॉल स्थापित किया जाएगा। तो यूनिटी मॉल जो हमारे स्थानीय उत्पाद हैं उनसे संबंधित मॉल स्थापित किए जाएंगे, ठीक है, उनको बिक्री करने के लिए। प्राथमिकता नंबर सात है वित्तीय क्षेत्र। वित्तीय क्षेत्र के अंतर्गत कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट है, जैसे एम एस एम ई के लिए ऋण गारंटी को नवीनीकृत करने का प्रस्ताव किया गया है, जिसके अंतर्गत नौ हज़ार करोड़ रुपए जोड़कर नवीन योजना को एक अप्रैल दो हज़ार तेईस से शुरू किया जाएगा। राष्ट्रीय वित्तीय सूचना रजिस्ट्री को शुरू किया जाएगा, ठीक है। ऐसे ही अमृतकाल में वित्तीय क्षेत्र में विनियम को पूरा करने के लिए, सुगम बनाने के लिए कार्य किया जाएगा। G I F T I F G I F T और I F S C सेवाओं को बढ़ावा दिया जाएगा। जी I F T क्या है? Gujarat international finance tech city. और I F S C क्या है? India first international financial services को बढ़ावा दिया जाएगा। इनकी चर्चा बजट में की गई है, इन्हें ध्यान रखना है। डेटा दूतावास, ठीक है, यहाँ पर डेटा दूतावास खोला जाएगा। डिजिटल निरंतरता समाधान ढूंढने वाले देशों के लिए हम G I F T, G I F C में उनके डेटा दूतावास की स्थापना को सुगम बनाएंगे। निवेश को आकर्षित करने के लिए प्रावधान किए गए हैं। यहाँ पर एक और इम्पोर्टेंट चीज़ है जो देख लेना चाहिए, केंद्रीय डेटा संसाधन केंद्र, केंद्रीय डेटा संसाधन केंद्र की स्थापना की जाएगी, ठीक है, इनको याद रखना है। इसके अलावा शेयर और लाभांशों को पुनः लाभांशों का पुनः दावा, मतलब ये इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए नहीं। डिजिटल भुगतान, डिजिटल भुगतान वर्ष दो हज़ार बाईस में इनमें लेन देन छिहत्तर प्रतिशत की मूल्य और मूल्य में इक्यानवे प्रतिशत वृद्धि हुई थी। इस डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर के राजकोषीय सहायता वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में भी जारी रखेंगे। आज़ादी का अमृत महोत्सव महिला सम्मान बचत पत्र, तो आज़ादी के अमृत महोत्सव के उपलक्ष्य पर महिला सम्मान बचत पत्र जारी किया जाएगा, जो मार्च दो हज़ार पच्चीस तक दो वर्ष की अवधि के लिए एक एक लख एक एककालिक नई लघु बचत योजना शामिल की जाएगी। यह महिलाओं या बालिकाओं के नाम पर आंशिक आहरण विकल्प के साथ दो वर्ष दो वर्षों की अवधि के लिए साढ़े सात प्रतिशत की नियत ब्याज दर पर दो लाख तक जमा सुविधा देगा। वरिष्ठ नागरिकों के लिए कुछ प्रावधान है। राजकोषीय प्रबंधन, राज्यों को पचास वर्षों के लिए ब्याज मुक्त ऋण देने की बात पहले भी बता चुका हूँ, ठीक है, इनको याद रखना है। राज्यों के राजकोषीय घाटे को साढ़े तीन प्रतिशत तक कम किया जाएगा। राज्यों के राजकोषीय घाटे मतलब G S G S D P मतलब स्टेट प्रोडक्शन पर जी एस डी पी के मतलब साढ़े तीन प्रतिशत का राजकोषीय घाटा कम किया जाएगा, जिसका जीरो दशमलव पाँच प्रतिशत विद्युत क्षेत्र में सुधार से जुड़ा जोड़ा जाएगा। ठीक है, ये याद रखना है। मतलब राज्यों के राजकोषीय घाटे को साढ़े तीन प्रतिशत तक उनके जी एस डी पी के साढ़े तीन प्रतिशत तक कम करने का लक्ष्य रखा गया है। राजकोषीय घाटे का संशोधित अनुमान जी डी पी का साढ़े छः प्रतिशत है, जो बजट के अनुरूप है। ठीक है, यहाँ पे बजट अनुमान दो हज़ार तेईस चौबीस के बारे में बताया गया है कि क्रमशः सत्ताईस दशमलव सात लाख करोड़ और पैंतालीस लाख करोड़ होने का अनुमान लगाया गया है। कुल प्राप्ति और कुल व्यय जो है वो प्राप्ति जो है सत्ताईस दशमलव दो लाख करोड़ और व्यय जो है वो पैंतालीस लाख करोड़ रुपए का। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखना है। और इन्हीं के जो बीच का अंतर होता है वही राजकोषीय घाटा होता है। ठीक है, राजकोषीय घाटा जी डी पी के पाँच दशमलव नौ प्रतिशत रहने का अनुमान है। बस दो हज़ार इक्कीस बाईस के अपने बजट भाषण में उन्होंने ये घोषणा की थी निर्मला सीतारमण जी ने कि हम कालांतर में राजकाश राजकोषीय घाटे में सतत रूप से अच्छा अच्छी तरह काम करेंगे। वर्ष दो हज़ार पच्चीस छब्बीस तक राजकोषीय घाटा साढ़े चार प्रतिशत के नीचे रखने के लिए योजना बनाई जा रही है। तो याद रखना है यहाँ पे दो हज़ार पच्चीस छब्बीस तक राजकोषीय घाटा को साढ़े चार प्रतिशत तक किया जाएगा।